तो गैज आगे आप सब वेलकम हैं अपना ही चैनल टेकनिकल सुजित में आज हम फिर से रिल्स पर काफी तेजी से वारल होने वाला तेरी ताकनी दा फैन जो आप मेरे स्क्रीन पर देख सोगत होंगे इसी तरह का फोटो प्राजेक्शन वीडियो कैसे बना सकते हैं आज हम सीखने वाले हैं तो ऐसा वीडियो बनाने के लिए आपके मोबाल में भी एन एप होना चाहिए अगर नहीं है तो आप मेरे नीचे दिस्क्रीप्शन बक्स में जाईएगा वहाँ पर लिंक देख करके र फोटो को एड़ के लिजेगा चलिए हम करके दिखाते हैं आप अपना कर लीजेगा तो हम अपने दो फोटो को एड़ कर लिए उसके बार यहीं से एज़ो यह भी आपको देखने को मिल जागा और यह हम एक एक लिक कर देते हैं फिर से आप इसके starting में आजेगा अब यहां पर आपको किलिक करना है तेव तू एड म्यूजिक पर किलिक किजिएगा यहां पर आपको देखनों को मिल जेगा प्लस का इकन किलिक किजिएगा एक्ष्ट रेट फ्रम वीडियो पर किलिक किजिएगा साउंड वाला वीडियो का लिंक मिलेगा नीचे दिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कीजिएगा एड़ कीजिएगा और यहाँ पर जो टाइटल देना है आप यहाँ से दे दीजिएगा उसके बाद ओके वाला आप्सन पे क्लिक करके साउंड को बाद कीजिएगा चुजवला आप्सन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से दाउन पे क्लिक करके आप इसको एड़ कर लिजिएगा अब यहाँ पर आपको बीत के हिसाब से फोटो को मैच कर लेना है कैसे करना है चलिए करके दिखाते हैं तो मेरा जो फ видите 2.18 सेकंड पर चलिए हमश्य से कर लेते यहाँ पर आपको 2 यहाँ से करना है 2.18 सेकंड पर चलिए हम यहाँ से एसे परगार से 2.18 सेकंड पर आईएगा और यहां से split कीजिएगा और आगे का जो एक्स तरह पाथे आप यहां से दिलिक्ट कर दिजिएगा इतना हो जाने पर आपका जो अगला भी थे 3.48 सेकेंड पर आएगा तो आप नीचे से स्क्रॉल करके आजिएगा 3.48 सेकेंड पर चलिए हम आ जाते हैं आप आ करके कर लिजिएगा तो यहां पर आपको देखनों को मिल जाएगा 3.48 सेकेंड इस पर आएगा और आप अपने फोटो को SHPLYD कीजिएगा और इसको आप यहन से इकोल साइज में कर लिजिएगा अगर इसमें आप दूसरा फोटो भी लगाना चाहते तो आप यहन से delete कीजिएगा और दूसरा फोटो को आप यहन से add कर लिजिएगा लेकिन हम नहीं करेंगे इसी को इडिद करके दिखाएंगे काफी गजब तरीका से देखनों को मिल जाएगा उसके बाद आप इसको equal size में cutting कर लेते हैं आप कर लेते हैं उसके बाद आप अपने first photo पे आजिएगा और इसके आप starting में आजिएगा यहाँ पर आपको देखनों को मिल जाएगा एक black और वाइट color का billing के देखनों को मिल जाएगा तो जो आप apply करना चाहते हैं आप उस पे क्लिक कर दिजिएगा और इसका जो duration है आप यहाँ से full photo में कर लेजिएगा और यहां से down पे क्लिक कर लेजिएगा अब आपका जो अगला photo है इस पर आईएगा और यहां से effects पे क्लिक कीजिएगा और इसके आप starting में आजिएगा स्क्रॉल करके आगे तरफ चलिएगा तो इधर आपको देखनों को मिल जाएगा एक detail वाला animation इसको आप यहां से apply कर लेजिएगा अगर इसमें आप दूसरा भी करना चाहते हैं तो आप यहां से कर सकते हैं तो हम कुछ इस परकार से रहने द पर और यहां से effects पर क्लिक किजिएगा और इसके starting में आईएगा और स्क्रॉल करके आगे तरफ चलिएगा अब इसमें आप जो effects apply करना चाहते हैं आप यहां से कर लिजिएगा सबसे अच्छा रहेगा जी तेर दाउन वाला तो चलिए हम इसको apply कर लेते हैं और इसका जो duration ह आप यहां से एक सकेंट तक कर लिजिएगा चलिए हम कर देते हैं कुछ इस परकार से आप अपना कर लिजिएगा इतना हो जैने के बड़ आप यहां से down पे किलिक कर दीजिए हमारा video बन के त्यार हो चुका है चलिए आपको एक बड़ प्ले करके दिखा देते हैं कुछ इ वीडियो गैलरी में सेब हो जाएगा तो हमें पूरा विश्वास है कि ये वीडियो आप सबको आच्छा लगा होगा अगर थोरा सभी लगा हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर दिजिएगा अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आप जल्दी से कर लिजिएगा और वेल आइकन को प्रेस कर दिजिएगा तो चलिए मिलते हम अपने अगले वीडियो में